नमस्कार मित्रों, मैं हूँ पंडित रवि कुमार सोनी और आज आपके बीच में लेके आया हूँ काल सर्प योग। जैसा कि आप जानते हैं कि सभी विद्वानों ने बताया हुआ है काल सर्प योग क्या है। काल सर्प योग एक ऐसा योग है जो अपने जीवन में आपको बार बार सफलताओं को शिखर के ऊपर आते आते वह वापस आपको नीचे गिरा देता है। जैसे कि सांप सीढ़ी का जो यह गेम है कि नन्याणु पे वो बड़ा सा सांप बैठा हुआ होता है और वो आपको काटता है और आप वापस दूसरे तीसरे नंबर पे आ जाते हैं। तो इसी प्रकार ये काल सर्प योग है जो अपनी जिंदगी में बार बार आपको हर जगह सफलता में बाधा का कारण बनता है। अब कई जातक आते हैं, वो पूछते भी हैं कि मेरे काल सर्प योग तो नहीं, और थोड़ी अफवाहें भी बहुत ज़्यादा इस योग में फैली हुई है। जन्म कुंडली में यह किस प्रकार से देखा जाता है, और मैं जो आज बता रहा हूं अंक ज्योतिष लोशु ग्रिड द्वारा आपको बताऊंगा काल सर्प योग। सिर्फ आप अपनी जन्म दिनांक से भी जान सकते हैं कि आपके जीवन में आपको बाधाएं उत्पन्न तो नहीं होगी। तो मैं बताना चाह रहा था कि जैसे मेरी पिछली वीडियो अगर आप देखोगे तो मैंने आपको हर एक अंक कहाँ पर लिखा जाता है, क्या उसकी परिभाषा है। ये नौ खंड बनाए गए हैं और हर खंड में हर अंक का स्थान तय किया गया है लोसु ग्रिड में। तो एक जो मैं बता रहा था कि जिस प्रकार यहाँ पर सात लिखा हुआ है, यहाँ पर जैसे कि नौ लिखा हुआ है, यहाँ पर आपके एक लिखा हुआ है, यहाँ पर तीन लिखा हुआ है। काल सर्प योग की जो भी कुंडली अगर आप देखोगे तो आपको अधिकतर जन्म अंक, जो कि मैंने पिछले वीडियो में अगर आप जन्म अंक इसमें कैसे लिखे जाते हैं, कैसे इनमें भरे जाते हैं, आप पिछली वीडियो देखोगे तो आपको नए जितने भी मुझसे जुड़ रहे हैं वो आप समझ पाएंगे कि किस प्रकार आप इसमें हर अंक को भरा जाता है और निश्चित स्थान है जिसमें। अब मैं जैस ये बता रहा हूं कि ये दो, पांच और यह अंक यहां पर लिखा जाता है आठ। जब भी यह पूरी सीरीज खाली होगी, ये ब्लैक में मैंने जो ये दिया हुआ है, ये जब भी यह पूरी सीरीज खाली होगी तो इसका साफ-साफ अर्थों में आप ये मतलब निकाल लें कि यह आपकी कुंडली में काल सर्प दोष की कुंडली है। आठ, पांच, दो, यह अंक अगर आपकी कुंडली में नहीं आए हैं तो यह काल सर्प योग की कुंडली है। दूसरा उदाहरण और मैं दे देता हूं। दो भी आ गया आपकी कुंडली में, सात भी आ गया आपकी कुंडली में, नौ भी आ गया आपकी कुंडली में, और आठ भी आ गया आपकी कुंडली में, एक भी आ गया आपकी कुंडली में, तीन भी आ गया आपकी कुंडली में। अब जो मैं ये सीरीज बता रहा हूं आपको, चार, पांच और छह, अगर यह भी आपकी कुंडली में स्थान खाली है तो समझ लीजिए कि आपकी जन्म कुंडली काल सर्प योग, यह अंक शास्त्र चीख चीख के कह रहा है कि आपकी जन्म कुंडली में काल सर्प योग विद्यमान है। यह चार, पाँच, छः, आठ, पाँच, दो अगर अंक आपके जीवन में नहीं है तो आपको बार-बार स्ट्रगल करना पड़ेगा। आपको बार-बार अपने हक के लिए दिक्कतें आएगी। हक मांगने में भी आप बड़े लेजी होंगे। आप ऐसे लोग मैंने देखे हैं कि ऐसे लोग जिनके ये अंक नहीं होते, ऐसे लोग अपनी मेहनत का पैसा लेने में भी उनको अपनी लाइफ में दिक्कतें आ जाती है। अपने माँ बाप और अपने परिवार के साथ वो रहते हुए भी अपने हक की लड़ाई में वो हमेशा सबसे पीछे रहते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे ये नाग बनाया हुआ है, काल सर्प योग सर्प जैसे कि डसता है और आदमी हर जगह मरता है, तो उसी प्रकार यह एक नाग का रूप या एक नाग का रूप अगर इसको कहा जाए कि अगर ये अंक आपके जीवन में नहीं आते हैं तो निश्चित ही आपके जीवन को यह करवाट से भर देता है। आपको धन कमाने में, आपको व्यापार में, आपको अपने परिवार में, कुटुंब में हर जगह दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा और आपकी जिंदगी नर्क बन जाती है। आपकी जैसे कि इस कुंडली अपन अंक शास्त्र में देख रहे हैं। अब मैं ये कुंडली का उदाहरण देके भी बताता हूं कि कुंडली में काल सर्प योग कैसे देखा जाता है और वह आपको किस प्रकार कुंडली में दुखी करता है। जैसा कि यह कुंडली है, इसमें बारह खाने होते हैं। मैंने ये काल पुरुष की कुंडली बनाई है। जैसा कि मैं बता रहा हूं कि जब भी नौ ग्रह होते हैं, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु और केतु। तो राहु और केतु के बीच में जब ये सारे ग्रह आ जाते हैं, जैसे कि राहु महाराज यहाँ पर बैठे हुए हैं और केतु महाराज यहाँ पर बैठे हुए हैं, इन दोनों के बीच में ये सारे ग्रह यहाँ पे आ गए, यहाँ पे आ गए, तो ये सारे ग्रह यहाँ पे आ गए तो काल सर्प योग पूर्ण रूप से बनता है। ये सारे ग्रह इधर आ गए तो पूर्ण रूप से, मतलब राहु केतु यहाँ पे भी हो सकते हैं, यहाँ पे भी हो सकते हैं, कहीं पे भी हो, लेकिन वह छह कानों के अंदर अगर सारे ग्रहों को वह समेट लेता है तो उसे काल सर्प योग कहते हैं। और जो कि मैं अंक शास्त्र में भी समझा रहा हूं कि ऐसी जातक बार बार दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अब इसका मैं सरल और सटीक उपाय मैं बताता हूं।
कि काल सर्प योग क्या है और क्यों बनता है और इससे आप कैसे काफी हद तक आप इसे कंट्रोल कर सकते हो। तो सबसे पहले कि अगर आप अपने हिंदू संस्कृति में देखेंगे कि नाग किससे जुड़े हुए हैं, तो सदियों से नाग शिव आराधना से जुड़े हुए हैं। तो सीधा सीधा अगर आप शिव आराधना करते हैं, शिव पर अगर आप काले तिल, चुटकी भर काले तिल शिव के ऊपर चढ़ाकर उन पर दूधा अभिषेक करते हैं तो आपको काल सर्प योग में काफी हद तक आपको राहत मिलेगी। दूसरा प्रयोग, किसी भी अमावस्या किसी भी अमावस्या के दिन आप नाग नागिन का जोड़ा, नाग नागिन का जोड़ा या दोनों लेकर, या चांदी के हो तो अच्छा है, अगर चांदी के भी ना ले सकें तो तांबे का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। चांदी अच्छी रहती है, पर कोई ऐसा गरीब और ऐसा हो तो वो पतले से बना के और चांदी के यह बनाकर आप अपने हाथों में इनको रखें, अपने इष्ट देव शिव जी से प्रार्थना करें, उनकी विधि विधान से पूजा करें, अर्चना करें और उनको इत्र, कंकु, चावल और थोड़ा दूध रखकर अपने हाथों में महादेव से प्रार्थना करें कि हे महादेव, आप मेरे जीवन में यह जो विष रूपी काल सर्प दोष है, आप सब विष को पीने वाले हैं, हरने वाले हैं, आप मेरे को काल सर्प दोष से मुझे मुक्त करें। तो इससे भी आपको काफी सफलता मिलेगी। यह मैं दो जो छोटे उपाय बताए हैं। तीसरा एक और उपाय, जब भी राहु काल आता है, आप अगर नेट पर सर्च करेंगे कि सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, हर दिन राहु काल आता है। राहु काल के समय अगर आप ओम नमः शिवाय के जप करते हुए आप कुछ आटे की गोलियां बना के सुखा लें और राहु काल में वह गोटियां जल में चींटियों को अगर ऐसा डालते हैं तो जैसे चींटी नगरा, चींटी नगरा जो बनता है वो, और मछलियों को अगर आप डालते हैं उससे भी आपको राहु केतु जनित दोष, शनि संबंधित दोष का निदान होगा। आपको काल सर्प योग से काफ़ी हद तक आपको राहत मिलेगी। यह छोटे छोटे उपाय कर कर आप बड़े ही लाभ ले सकते हैं। ऐसे ही मेरे वीडियो को आप देखने के लिए मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरे नंबर है seven seven three seven double two three two one zero, Ravi Kumar Soni. आप ऐसे ही वीडियो में जो साधारण और सरल उपाय जो अपने शास्त्रों में लिखे गए हैं वो ऐसे उपाय के द्वारा मैं आपको यह बताऊंगा कि आपके जीवन में आप कैसे सुधार कर पाते हैं और कैसे अपनी ज़िंदगी को अच्छा बना पाते हैं। तब तक के लिए मैं मिलता हूं। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।